तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ, अगर ये कॉइन आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके पास नहीं है, पता ये कॉइन आपके दोस्तों के पास हो, आपके रिश्तेदारों के पास हो, उनको भी पता लगे इस कॉइन की क्या वैल्यू चल रही है, क्या कीमत चल रही है। वो नॉर्मली इसको एक रुपये में ना चला दें, तो इसलिए उनको भी शेयर कीजिए, उनको भी फ़ायदा होगा, उनको भी नॉलेज मिलेगी। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक रुपये के कॉइन के बारे में, जो कि है Copper-Nickel के। अगर आपने मेरी इससे पहले की वीडियो नहीं देखी जो कि मैंने बनाई थी 25 पैसे और 50 पैसे के कॉइन के ऊपर, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो देखना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये जो एक रुपये के कॉइन है जो आज मैं बताने वाला हूँ वीडियो में, ये बहुत से लोगों के पास है, यहाँ तक कि सभी लोगों के पास है, ऑल इंडिया में सबके पास है ये कॉइन। इसलिए ये वीडियो को देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें आपको पता लगेगा कौन सा सिक्का आपको कितने पैसे दे सकता है। इसमें एक रुपये का एक सिक्का तो ऐसा है जो आपको एक लाख रुपए भी दे सकता है। वो सिक्का कौन सा है वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, एंड में बताऊंगा। और दोस्तों वीडियो को पूरा देखा कीजिए, आप वीडियो को देखते नहीं है और मेरे पास फोटो भेज देते हैं व्हाट्सएप पे, और वो सिक्का वो नहीं होता जो मैंने बताया होता है अपनी वीडियो में। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखिए, अच्छे से देखिए, तभी आपको पता लगेगा मैं कौन से सिक्के के बारे में बात कर रहा हूँ, कौन सा मिंट का सिक्का है, कौन से ईयर का सिक्का है। तो दोस्तों इन सिक्कों के बारे में और भी यूट्यूबर ने वीडियो बनाई है, लेकिन आज की जो ये वीडियो है इसमें मैं आपको 1982 से लेकर 1991 के सभी Copper-Nickel के एक रुपए के सिक्के की जानकारी दूंगा। ये किसी भी यूट्यूबर ने नहीं बनाई, पूरे एक ही वीडियो में सारे कॉइन की जानकारी देना। तो आज आपको एक ही वीडियो में सारे कॉइन की जानकारी मिलेगी जो कि 1982 से लेकर 1991 में बनाए गए थे। तो चलिए बिना किसी देरी के अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो स्क्रीन पर जो आप एक रुपए का सिक्का देख रहे हैं, पहले मैं आपको इसकी बेसिक जानकारी दे देता हूं। ये बनाए गए थे 1982 से लेकर 1991 के बीच में। मेटल है इनका Copper-Nickel, वेट है इनका 6 ग्राम, शेप है इनकी राउंड। तो दोस्तों ये आप सिक्का देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर। इस सिक्के के ओवर साइज आपको अशोक स्तंभ देखने को मिलेगा सत्यमेव जयते के साथ, और एक तरफ हिंदी में भारत लिखा है, दूसरी तरफ इंग्लिश में इंडिया लिखा है। वहीं इस सिक्के की रिवर्स साइड में आपको देखने को मिलेगा ऊपर हिंदी में रुपया लिखा है, बीच में डेमोनेशन 1 है, उसके नीचे इंग्लिश में रुपी लिखा है, और दोनों तरफ आपको गेहूं की बालियां देखने को मिलेगी। रुपी के नीचे आपको ईयर देखने को मिलेगा कि कौन से ईयर में सिक्का बना है, और उसके नीचे सबसे नीचे सिक्के के आपको मिंट मार्क देखने को मिलेगा कि ये सिक्का कौन से मिंट से बनाया गया है।
तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत अच्छे से देखना और पूरी देखना। आज की वीडियो में जो मैं इस सिक्के की कीमत बता रहा हूं वो आप कहीं पर लिख लेना, एक कॉपी पेन लेके बैठ जाइए आप और उसमें लिखना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये सिक्के आप में से सभी लोगों के पास है। अगर ये बहुत सारे सिक्के आपके पास एक रुपए के, तो उनमें ये सिक्के तलाश कीजिए जो कि मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अब शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे उन्नीस सौ चौरासी के एक रुपए के बारे में। ये बनाए गए थे भारत की तीन मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें दोस्तों बॉम्बे और कलकत्ता कॉमन की कैटेगरी में है, हैदराबाद इसमें स्केयर की कैटेगरी में आता है। अगर कीमत की बात करें तो इसके आपको मिल जाएंगे सात सौ रुपये। उन्नीस सौ चौरासी का एक रुपये का Copper-Nickel का एक कॉइन है, ये अच्छे से देख लीजिए। आज मैं आपको सिर्फ स्केयर और रेयर वैरायटी के कॉइन के बारे में बताऊंगा एक रुपए के Copper-Nickel के। तो ये उन्नीस सौ चौरासी का है, स्केयर कैटेगरी में आता है, Hyderabad Mint. अब बात करते हैं उन्नीस सौ छियासी के इस एक रुपए के कॉइन की, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो ये बनाया गया था बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, भारत के तीन मिनटों से बनाया गया था। बॉम्बे, कलकत्ता इसमें कॉमन की कैटेगरी में आते हैं, Hyderabad Mint इसमें वेरी स्केयर की कैटेगरी में आता है। अगर कीमत की बात करें उन्नीस सौ छियासी के एक रुपए के इस सिक्के की, तो इसके आपको मिल जाएंगे चौदह सौ रुपए से लेकर पंद्रह सौ रुपए। ये आप सिक्का अच्छे से देख लीजिए, उन्नीस सौ छियासी का सिक्का है। बीच नीचे आपको इसमें देखिए स्टार मिंट मार्क देखने को मिलेगा, Hyderabad Mint का ये सिक्का है। इसके आपको मिल जाएंगे चौदह सौ रुपए से लेकर पंद्रह सौ रुपए बी यू एन सी condition में। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये बनाया गया था उन्नीस सौ सतासी में। ये भी भारत के तीन मिनटों से बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें बॉम्बे, कलकत्ता कॉमन की कैटेगरी में है, हैदराबाद इसमें स्केयर की कैटेगरी में आता है। अगर कीमत की बात करें Hyderabad Mint के आपको मिल जाएंगे ढाई सौ रुपये इस एक सिक्के के बी यू एन सी condition में। अब बात करते हैं अगले सिक्के की। ये बनाया गया था उन्नीस सौ अट्ठासी में, भारत के चार मिनटों से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें बॉम्बे, कलकत्ता कॉमन की कैटेगरी में है, हैदराबाद स्केयर की कैटेगरी में आता है। कीमत की बात करें तो हैदराबाद के आपको मिल जाएंगे दो सौ रुपये और नोएडा मिंट इसमें रेयर की कैटेगरी में आता है। अगर कीमत की बात करें नोएडा मिंट के उन्नीस सौ अट्ठासी के एक रुपए के सिक्के की, तो इसके आपको मिल जाएंगे दो हजार रुपये से लेकर पच्चीस सौ रुपये। अब बात करते हैं अगले सिक्के की। ये बनाया गया था 1989 में, ये भी भारत के चार मिनटों से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें बॉम्बे और कलकत्ता कॉमन की कैटेगरी में आते हैं, हैदराबाद और नोएडा स्केयर की कैटेगरी में है। 1989 का एक रुपए का Copper-Nickel का यह सिक्का है, ये आप अच्छे से देख लीजिए। इसकी अगर कीमत की बात करें हैदराबाद और नोएडा मिंट के सिक्के की, तो आपको मिल जाएंगे इसमें डेढ़ सौ रुपये से लेकर दो सौ रुपये एक सिक्के के बी यू एन सी condition में। और दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये बनाया गया था उन्नीस सौ नब्बे में, ये सिर्फ नोएडा मिंट से बनाया गया था और स्केयर की कैटेगरी में आता है ये कॉइन। अगर कीमत की बात करें इस कॉइन की, तो इसके आपको मिल जाएंगे दो सौ रुपये।
1990 का ये कॉइन है, नोएडा मिंट से बनाया गया था। इसमें आप मिंट मार्क देख लीजिए, डॉट मिंट मार्क है। डॉट मिंट मार्क एकदम गोल मिंट मार्क होता है, ये आप अच्छे से देख लीजिए अपनी स्क्रीन पर। कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं बॉम्बे में और इसमें नोएडा में, तो आप इसको देख लीजिए, ये एकदम गोल होता है, राउंड होता है, तो ये नोएडा मिंट मार्क है। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये बनाया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत की चार मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें तीन मिनट के कॉमन की कैटेगरी में है, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। लेकिन नोएडा मिंट का इसमें एक्सट्रीमली रेयर की कैटेगरी में आता है। उन्नीस सौ इक्यानवे का नोएडा मिंट का कॉइन आप अच्छे से देख लीजिए। मैं उन्नीस सौ इक्यानवे के नोएडा मिंट के कॉइन की बात कर रहा हूं। अगर उसकी कीमत की बात करें तो वेरी फाइन कंडीशन में आपको मिल जाएंगे पंद्रह हजार रुपये, एक्स्ट्रा फाइन में आपको मिल जाएंगे पच्चीस हजार रुपये, यूएनसी कंडीशन में आपको मिल जाएंगे उन्नीस सौ इक्यानवे के एक रुपये के Copper-Nickel के सिक्के के चालीस हजार रुपये से लेकर पचास हजार रुपये। जी हाँ दोस्तों, एक रुपये के Copper-Nickel के इतने आपको मिल जाएंगे उन्नीस सौ इक्यानवे के। लेकिन सिक्का नोएडा मिंट का होना चाहिए, मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ। आप में से कई लोग होते हैं मुझे सिक्के की फोटो भेज देते हैं, मैंने पहले भी इन कॉइनों के ऊपर वीडियो बनाई है, लेकिन आप में से कई लोगों को थोड़ा समझ नहीं आया वीडियो में, इसलिए मैं आपको अच्छे से बता दूं, मैं उन्नीस सौ इक्यानवे के नोएडा मिंट के सिक्के की बात कर रहा हूं। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये बनाया गया था उन्नीस सौ तिरासी में। ये भारत की तीन मिनटों से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। बॉम्बे, कलकत्ता इसमें कॉमन की कैटेगरी में है। हैदराबाद की अगर बात करी जाए तो वो इसमें एक्सट्रीमली रेयर की कैटेगरी में आता है। अगर इसकी कीमत की बात करें उन्नीस सौ तिरासी के एक रुपए के सिक्के की Hyderabad Mint के, तो इसकी कीमत दोस्तों अभी किताब में भी नहीं आई थी दो हज़ार तेईस में, क्योंकि इसकी एग्जैक्ट कीमत किसी को भी नहीं पता। अगर ये सिक्का किसी के पास भी है तो इसके आपको एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में ही अस्सी हजार रुपये तक मिल सकते हैं, और यूएनसी कंडीशन में आपको इसके एक लाख से एक लाख बीस हजार रुपये मिल सकते हैं। ये एक अनुमान है मार्केट के हिसाब से। उन्नीस सौ तिरासी का कॉइन है Hyderabad Mint का, ये एक्सट्रीमली रेयर की कैटेगरी में आता है। ये आप उन्नीस सौ तिरासी का कलकत्ता मिंट का सिक्का देख रहे होंगे, ये कॉमन की कैटेगरी में है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। यहाँ पर आपको कोई भी मिंट मार्क देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये कलकत्ता का है। इसी में ही स्टार मिंट मार्क होता है यहाँ पर ईयर के नीचे एकदम, तो इसमें स्टार मिंट मार्क है तो समझ लीजिए वो Hyderabad Mint का सिक्का है। उसके आपको मिल जाएंगे यूएनसी कंडीशन में एक लाख से लेकर एक लाख बीस हजार रुपए। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये बनाया गया था उन्नीस सौ बयासी में, ये सिर्फ बॉम्बे मिंट से बनाया गया था। ये भी एक्सट्रीमली रेयर की कैटेगरी का सिक्का है, उन्नीस सौ बयासी का एक रुपए का Copper-Nickel का। अगर कीमत की बात करें वेरी फाइन कंडीशन में इसके आपको मिल जाएंगे बीस हजार रुपए, एक्स्ट्रा फाइन में आपको मिल जाएंगे पच्चीस हजार रुपए, और यूएनसी कंडीशन में आपको मिल जाएंगे पैंतीस हजार रुपए उन्नीस सौ बयासी के बॉम्बे मिंट के सिक्के के। तो दोस्तों जो भी मैंने आपको कीमत बताई है वो यूएनसी कंडीशन के सिक्के की कीमतें बताई है आज की वीडियो में। अगर ये सिक्के आपके पास है तो ये सिक्के आप मुझे बेच सकते हैं। अब आपको ज़्यादा कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, एग्जीबिशन वगैरह में आप ये सिक्के मुझे बेच सकते हैं। अगर यही सिक्के आपके पास है जो कि मैंने वीडियो में बताए हैं रेयर कैटेगरी के, तो आप मुझे कमेंट करके बता देना, मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर कमेंट में दे दूंगा। दोस्तों अगर आपको और भी ज़्यादा कोई जानकारी चाहिए तो आपको उसके लिए मेरे चैनल की मेंबरशिप ले लेनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोग मुझे मैसेज करते हैं, उन्हों के पास मेंबरशिप नहीं होती तो मैं उनका जवाब नहीं दे पाता। तो आप मेरे चैनल की मेंबरशिप ले लीजिए, 299 की है, 299 की एक महीने की, उसमें मैं आपको 30 कॉइन के बारे में इंफॉर्मेशन दे दूंगा।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।